Dear students, we are going to learn about activity number 30 of Bridge Course English Language Class 9. बड़े इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है, बहुत दिलचस्प एक्टिविटी है और ये एक्टिविटी भी जो है it is about learning vocabulary to increase our vocabulary. अल्फाज को, नए नए अल्फाज को सीखना, ये इस वोकेबलरी का पर्पज है। तो बड़े इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है। देखिए इसमें इससे पहले भी एक एक्टिविटी आई थी जिसमें हमने वर्ड चैन लिखा था, तो उस उसी तरीके से ये एक एक्टिविटी दी हुई है। लेकिन अब जैसे यहाँ पर देखिए एक वर्ड चैन दिया हुआ है, ball, lap, pot, top, parrot, है ना। तो इसमें आप देखेंगे कि जो पहला वर्ड है बॉल, लास्ट लेटर है एल, तो नेक्स्ट लेटर वर्ड शुरू हुआ है एल से, lap, then last one P pot, last one T top, last one P parrot, इस तरीके से। तो यह तो हमने इससे पहले की एक्टिविटी में देखा कि इस तरीके से हम अलग अलग जो है वर्ड्स जो राइट डाउन करते हैं। फिर उससे पहले बताया गया कि रिलेटेड वर्ड्स, यानी ऐसे वर्ड से लिखना है जो एक दूसरे से रिलेटेड है, है ना। जैसे अगर हमने यहाँ पर <clears throat> देखा क्रिकेट, तो लास्ट वर्ड यहाँ पर क्या आया है, वो आया टी, तो टी से हम लिखेंगे टीम, है ना, टीम वर्ड लिखेंगे क्रिकेट के बाद। तो टीम में लास्ट लेटर क्या रहेगा, एम, तो एम से हम लिखेंगे मैच। तो इस तरीके से जो जितने भी वर्ड लिखेंगे वो वर्ड कहीं ना कहीं रिलेटेड रहेंगे क्रिकेट से। इसी तरीके से यहाँ पर है ट्री, अब ट्री का लास्ट जो लेटर यहाँ पर आया है ई, तो अब ऐसे वर्ड लिखना है जिसका ताल्लुक कहीं ना कहीं जो है वो ई से हो, सॉरी ट्री से हो, है ना। हम लिख सकते हैं एलिफेंट, ट्री जो जंगल में होता है उसमें एलिफेंट होते हैं तो ई लिख सकते हैं, या और भी दूसरे जो है वर्ड ऐसे लिखना है जो जिसका ताल्लुक कहीं ना कहीं जो है वो ट्री से हो सकता है या फॉरेस्ट से हो सकता है, इस तरीके से। तो इसको हम कहते हैं रिलेटेड वर्ड्स। ये भी वर्ड चैन होता है लेकिन रिलेटेड वर्ड्स होते हैं। और अदर एक्टिविटीज में जो है स्क्रैम्बल्ड लेटर्ड वर्ड्स। अब स्क्रैम्बल्ड लेटर क्या होता है, देखिए यहाँ पर एक वर्ड दिया हुआ है जिसमें कुछ अल्फाबेट्स यूज हुए हैं। So can you read this word? No, we can not read this word. हम इस लफ्ज को नहीं पढ़ पा रहे हैं, लेकिन एक्चुअली ये जो वर्ड है ये क्रैम्बल्ड है, यानी इसको मिक्स कर, कर दिया गया। दरअसल अगर हम इसको सही तरीके से तरतीब से अगर इसके लेटर से लिखें तो ये वर्ड बन जाएगा एलिफेंट। तो एलिफेंट में जो लेटर इस्तेमाल हुए वही लेटर यहाँ भी यूज हुए हैं, लेकिन उसकी तरतीब सही नहीं है। इसे हम कहेंगे स्क्रैम्बल्ड वर्ड। तो ये वर्ड एक्चुअली क्या है, यह है एलिफेंट। इसी तरीके यहाँ दिया हुआ टैबो, देखिए यहाँ वर्ड दिया हुआ है टैबो, तो अब टैबो को अगर हम सही तरतीब में लिखें तो क्या बन जाएगा, बोट। इसी तरीके से यहाँ एक अजीब गरीब वर्ड दिया हुआ है, देखिए इसको हम पढ़ पा रहे हैं, नहीं पढ़ पा रहे, लेकिन इसकी इन्हीं लेटर को सही तरतीब में लिखें तो वर्ड बनेगा ब्यूटीफुल, ये एक पर्टिकुलर तरतीब में हो जाएगा। तो उसके अलावा भी एक चीज ये होती है कि जो दिया हुआ वर्ड होता है उससे हम शॉर्ट वर्ड बना सकते हैं। जैसे यहाँ पर दिया हुआ है टेम्परेचर, तो वर्ड बनेगा टेम्पर या प्योर, रैट, रप्चर, टीयर, है ना। कोई बड़ा वर्ड अगर हम लें तो उससे भी अलग-अलग छोटे वर्ड्स यहाँ पर बनाए जा सकते हैं। तो इस तरीके से भी आप जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं। कोई बड़ा वर्ड लीजिए, जैसे लीजिए communication, C O double M U N I C A T I O N, ये कम्युनिकेशन वर्ड लीजिए और उससे जो छोटे-छोटे वर्ड बनाइए जैसे यहाँ पर बने हुए है ना। तो ये इस तरीके की एक्टिविटी अक्सर एक्टिविटी शीट में आपको पूछी जाती है कि एक वर्ड दिया रहता है जिसमें ज्यादा लेटर्स यूज हुए होते हैं और उसमें दिए हुए लेटर्स का यूज करते हुए ही हम छोटे-छोटे अलग-अलग जो है वो वर्ड्स, मीनिंगफुल वर्ड्स बना सकते हैं। अब आपको समझाने के लिए और अदर वर्ड्स के एग्जाम्पल मैंने आपको दिए, उसको भी आप देखते चलिए। देखिए पहले यहाँ पर दिया हुआ है वर्ड चैन रिलेटेड वर्ड्स, तो आपको लिखना है स्कूल से रिलेटेड वर्ड, राइट। तो स्कूल में लास्ट लेटर यहाँ पर क्या आया है, आया है एल, तो एल से नया वर्ड हमने बनाया लैब। अब लैब का ताल्लुक भी स्कूल से है ना, स्कूल में लैब होती है जहां पर आप साइंस प्रैक्टिकल करते हैं। फिर लास्ट वर्ड आया है बी, अब बी से आप कोई दूसरा वर्ड बनाइए जिसका ताल्लुक जो है वो स्कूल से हो। इसी तरीके से मैंने यहाँ पर एक वर्ड लिखा है फॉरेस्ट, फॉरेस्ट मीन्स जंगल, और उसमें लास्ट लेटर जो है वो है टी, तो टी से एक नया वर्ड बनेगा which is related to forest, the letter is tree, जो टी से शुरू हो रहा है। फिर आखिर में आया ई, तो आप ऐसे ऐसा कोई भी वर्ड जिसका ताल्लुक जो फॉरेस्ट हो, वो कोई फ्रूट का नाम हो सकता है, एनिमल का नाम, बर्ड का नाम, एनीथिंग, वो आपको इसके आगे राइट डाउन करना है। देन नेक्स्ट एक्टिविटी आपको करनी है स्क्रैम्बल्ड लेटर पर। जैसे मैंने यहाँ पर एग्जांपल दी हुई है, देखिए कोई एक वर्ड यहाँ पर लिखा हुआ है स्फर नेम, है ना, चाहे हम उसको पढ़ भी सकते हैं, कभी-कभी हम पढ़ भी नहीं पाते हैं, ऐसा वर्ड होता है, लेकिन एक्चुअली क्या वर्ड है, यह है फिशरमैन। तो इस तरीके से और भी यहाँ पर नीचे जो है डिफरेंट वर्ड्स दिए हुए हैं, फाइव वर्ड्स दिए हुए हैं। तो ये वर्ड जो यहाँ पर दिए हुए हैं, जो उसके, जो कि स्क्रैम्बल लेटर के साथ है, यानी इसमें जो लेटर्स यूज हुए हैं वो आगे पीछे है, not in a proper way, सही तरतीब में नहीं है। तो आपको उससे ये देखना है कि उससे कौन सा लफ्ज बन रहा है, वो लफ्ज आपको इसके आगे राइट डाउन करना है। और फिर एक वर्ड मैंने आपको बताया था कि जो आपको मैं यहाँ पर आपको वर्ड दे देता हूँ, वो है वर्ड कम्युनिकेशन, है ना। तो you have to write the word कम्युनिकेशन। अब देखिए ये जो वर्ड है कम्युनिकेशन, तो इससे आपको जो है वो दूसरे वर्ड्स बनाने हैं, है ना। एक, अ, ले-, ऐसा वर्ड दिया हुआ है जिसमें अलग-अलग, अ, लेटर्स यूज हुए हैं, उन्हीं लेटर्स का यूज करते हुए आपको डिफरेंट वर्ड्स बनाने हैं। जैसे मैं मिसाल एक आपको बता देता हूँ कि जैसे अच्छा, इसमें आप जो वर्ड बनाएंगे उसके लिए आपको ध्यान रखना है कि एटलीस्ट थ्री लेटर उसमें यूज होने चाहिए, एटलीस्ट थ्री लेटर, है ना। यानी सिर्फ अगर हम वहाँ आई लिख दे, आई मीन्स मैं, तो या इन लिख दे आई एन, तो वो कंप्लीट नहीं माना जाएगा। तो इसलिए आपको ऐसा वर्ड लिखना है जिसके कोई ना कोई मीनिंग हो रहे हो। तो तीन चार अल्फाज आप जितने बना सकते हैं उतने बनाने की कोशिश कीजिए। तो ये एक्टिविटी आप कंप्लीट कीजिए और इसे अपने असाइनमेंट में, असाइनमेंट के तौर पर आप अपनी, अ, कॉपी में जो है उसको नोट डाउन कीजिए। तो ये थी एक्टिविटी नंबर, अ, थर्टी, जिसमें कुछ इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज दी है, वो आपको यहाँ पर जो है कंप्लीट करना है। तो देखो, देखिए उसमें जो और कुछ, अ, एक्टिविटीज जो दी, दी उससे रिलेटेड, जैसे वर्ड चैन दिया हुआ है, पेन दिया हुआ है, है ना, नेल कटर, रोस्टर, एग, इसी तरीके से रिवर, है ना। तो रिवर के लिए यहाँ पर हम अलग-अलग वर्ड जो बना सकते हैं which, which are related to river, आखिरी में आर आया है। देन बोट, है ना, बोट से रिलेटेड वर्ड। इसके बाद स्क्रैम्बल लेटर वर्ड यहाँ पर एक दिया हुआ है, ओशियन, ओशियन यानी समंदर, उसको यहाँ पर स्क्रैम्बल फॉर्म में दिया हुआ है, स्क्रैम्बल लेटर में। तो जो एक्टिविटी मैंने आपको बताई है आप उतनी जो है उसको अच्छी तरीके से हल कीजिए। आई होप कि आप अच्छी तरीके से इन तीनों चीज़ों को समझ चुके होंगे। अब नेक्स्ट सेशन में हम नेक्स्ट एक्टिविटी जो है उसको हल करने की कोशिश करेंगे। Till then, good bye.